कुछ लोगों के बाल ज़रूरत से ज़्यादा रूखे सूखे हो जाते हैं, जिसकी बड़ी वजह बालों की जड़ों से सिरों तक पर्याप्त पोषण का ना पहुंचना होता है। हीटिंग टूल्स का इस्तेमाल, बालों की सही तरह से देख रेख ना करना और प्रदूषण के प्रभाव से भी बालों पर रूखापन नज़र आता है। खासकर लड़कियों के बाल लंबे होते हैं तो उन्हें ड्राइनेस की दिक्कत ज़्यादा होती है। ऐसे में घर पर बने हुए कुछ हाइड्रेटिंग hairmask बालों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होते हैं। इन hairmask को बनाना भी आसान है और इनका असर भी कमाल का दिखता है। तो आइए जानते हैं ये hairmask कौन से हैं। दही और शहद। बालों का रूखापन दूर करने के लिए दही और शहद को साथ मिलाकर बालों पर लगाया जा सकता है। इस hairmask को तैयार करने के लिए दो चम्मच दही में एक चम्मच शहद मिलाकर बालों पर जड़ों से सिरों तक लगा लें। इसे आधा घंटा लगाकर रखने के बाद सिर धोकर साफ करें। इससे बालों को नमी मिलती है और बाल चमकदार हो जाते हैं। केला और शहद। हाइड्रेटिंग गुणों से भरपूर शहद और केले का hairmask बालों के लिए बेहद अच्छा साबित होता है। इस hairmask को बनाने के लिए एक पके हुए केले में दो चम्मच शहद डालकर उसे अच्छे से मसल लें और उसका पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को बालों पर तकरीबन एक घंटा लगाकर रखने के बाद इसे धो लें। बालों को पोषण तो मिलता ही है, साथ ही साथ बाल खूबसूरत दिखने लगते हैं। इस hairmask को हफ्ते में एक बार लगाया जा सकता है। अंडे का hairmask. प्रोटीन से भरपूर अंडा बालों को एक नहीं बल्कि कई फ़ायदे देता है। इस hairmask को बनाना भी बेहद आसान है। एक अंडा लेकर उसमें एक चम्मच नारियल का तेल और आधा चम्मच शहद मिला लें। इसे बालों पर लगाकर आधे घंटे के लिए छोड़ दें। इसके बाद बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से धो लें। आप चाहें तो इस hairmask में आधा एवाकाडो भी मिला सकते हैं। अंडे का hairmask लगाने के बाद आप देखेंगे कि बालों में एक अलग सी चमक आ गई है और बाल रेशमी और मुलायम हो गए हैं। नारियल तेल और ऑलिव ऑयल। सिर पर नारियल तेल और ऑलिव ऑयल को साथ मिलाकर लगाने पर भी बालों को फ़ायदा मिलता है। इसके लिए दो चम्मच नारियल तेल और दो चम्मच ऑलिव ऑयल मिलाएं और बालों की जड़ों पर मालिश करें। इस तेल को नहाने से एक घंटे पहले बालों पर लगाएं या फिर रात के समय सिर पर लगाकर अगली सुबह हेयर वॉश करें।
दोस्तों, मेरे द्वारा बताए गए इन hairmask में से किसी एक hairmask का नियमित इस्तेमाल करने के बाद आप देखेंगे कि आपके रूखे सूखे और बेजान बालों में एक अलग सी चमक आ गई है। आपके बाल हेल्दी तो हो ही जाएंगे, साथ ही साथ रेशमी और मुलायम भी हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।